पेशाब की थैली में सूजन या जिसको मेडिकल भाषा में बोलते हैं cystitis. तो cystitis के बारे में आज की इस वीडियो में जानकारी देंगे कि cystitis क्यों होता है, इसको हम सिम्टम्स के माध्यम से कैसे जान पाएंगे, अगर आपको cystitis है तो कौन से आपको टेस्ट करवाने चाहिए। चलिए, आपको cystitis कंफर्म हो चुका है तो उसका होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से बिना सर्जरी या ऑपरेशन के कैसे ट्रीटमेंट हो सकता है, इसकी जानकारी इस वीडियो में शेयर करेंगे, तो इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, जोधपुर राजस्थान इंडिया से एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। सबसे पहले हम जानते हैं कि cystitis कॉमन पर्सन नहीं पहचान पाता है, क्योंकि उसको काफ़ी ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से रिलेट, कोरिलेट करते हैं, जिसके लिए आज की इस वीडियो में हम बता, आपको बताएंगे अलग-अलग करके कि अगर आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है तो क्या दिक्कतें होती है। आपको बार-बार यूरिन लगता है, यूरिन में स्मेल आने लग जाती है, यूरिन के अंदर जलन होता है, दर्द होता है, ये कंडीशन आपकी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में होती है। लेकिन cystitis की जो कंडीशन होती है, अगर आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बार-बार हो रहा है तो क्या होगा, आप यूरिन जब जाते हैं आपको सडन अर्ज होती है। cystitis का एक खास सिम्टम है कि एकदम से सडन अर्ज होगी और उस यूरिन पास करने के बावजूद भी आपको लगता है कि आपकी पेशाब की थैली में कुछ यूरिन रुक गया है, यानी कि वो जो अर्ज होती है कंप्लीट नहीं हो पाती है, उसकी वजह से आपको दोबारा जाना पड़ता है। यानी कई बार जाने के बावजूद भी आपको ऐसा एहसास लगता है कि पेडू पर भारीपन अभी भी बना हुआ है। पेडू के अंदर आपको हल्का सा भी हाथ लगाएंगे तो दर्द का एहसास होगा, वो दर्द आपको पीछे बैक के अंदर भी एहसास दे सकता है। तो ये कंडीशन होती है खासतौर से cystitis की। कई बार ज़्यादा कंडीशन बढ़ जाती है तो आपको बुखार आ सकता है, वीकनेस फील हो सकती है, वोमिटिंग हो सकती है। तो ऐसे कॉमनली सिम्टम्स आपको cystitis में देखे जा सकते हैं। अब आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि cystitis को हम अभी भी नहीं पहचान पा रहे हैं, तो वहाँ पर आपकी कंडीशन हो जाती है कि आपका डॉक्टर आपकी कुछ इन्वेस्टिगेशन या कुछ जांचें करवाएं। तो आपने कई बार अल्ट्रासाउंड या सोनोग्राफी करवाई है पेट की, तो उसके अंदर क्या आता है, या तो क्वेश्चन मार्क लगा के cystitis आ जाता है, या आपकी ब्लेडर वॉल की थिकनेस लिखी हुई होती है उसके अंदर। दूसरी कंडीशन क्या लिखी होती है आपके अल्ट्रासाउंड में, अल्ट्रासाउंड के अंदर होती है P V R U, post void residual urine, यानी आपकी पेशाब करने के बाद जो थैली के अंदर यूरिन बचता है उसकी मात्रा कितनी है, वो मात्रा भी डिसाइड करती है कि आपके cystitis की समस्या है। फिर भी कई बार कंफर्म नहीं हो पाता अल्ट्रासाउंड से, तो आपकी दूसरी जांचें की जाती है सिस्टोस्कोपी, जिसके अंदर आपकी नली के द्वारा दूरबीन आपकी थैली के अंदर डाला जाता है, उससे देखा जाता है कि आपके अंदर की झिल्ली कितनी बढ़ी हुई है, उसकी मोटापा कितना है, ये डिसाइड करता है आपके cystitis को। अब बात करते हैं, चलिए आपको कंफर्म हो चुका है कि cystitis है, तो आपको डॉक्टर क्या आते हैं, बार बार एंटीबायोटिक्स देते हैं, बार बार ट्रीटमेंट देते हैं। लंबे समय तक एंटीबायोटिक लेने के बावजूद भी इन सिम्टम्स में आपको रिलीफ नहीं मिल पाता है, तो क्या एडवाइस करते हैं डॉक्टर? सर्जन आपको कहता है कि इसकी सर्जरी करवानी पड़ेगी।
इसका ऑपरेशन होगा, उसके बाद ही परमानेंट ये ठीक हो पाएगी। लेकिन फ्रेंड्स, सर्जरी करवाने से पहले एक बार आप रुकिए, सोचिए, क्योंकि इसका होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से आसानी से ट्रीटमेंट हो सकता है। मेरे ऐसे बहुत सारे केसेज हैं जिसका cystitis का मैं आसानी से ट्रीट किया है, बहुत सारे लोग इससे राहत परमानेंटली पा चुके हैं। तो मैं आपको कुछ मेडिसिन सजेस्ट करूंगा जिनके माध्यम से आप इससे परमानेंटली ठीक हो सकते हैं। तो चलिए उन मेडिसिन की बात करते हैं। दो टॉप लीडिंग मेडिसिन जो आपको बताने जा रहा हूँ वह एक है चीमाफिला मदर टिंचर। होम्योपैथी के अंदर चीमाफिला मदर टिंचर को आप 10-10 बूंद आधा कप पानी में दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल कीजिए। 2 से 3 महीने तक लगातार आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आसानी से आपके cystitis का केस ठीक हो सकता है। दूसरी second top leading medicine homeopathy में जो यूज की जाती है वो दोस्तों यूपिटोरियम पर्प, जिसको हम स्क्रीन पे भी शो कर रहे हैं। अगर आपको चीमाफिला से रिलीफ नहीं मिल रहा तो आप यूपिटोरियम पर्प का इस्तेमाल कर सकते हैं। यूपिटोरियम पर्प की 10-10 बूंद भी आप दिन में 3 से 4 बार लीजिएगा, 2 से 3 महीने लगातार लेंगे, आपको सिम्टम्स में धीरे धीरे रिलीफ मिलने लग जाएगा। आप धीरे धीरे रिकवरी की तरफ जाने लग जाएंगे और आपको खुद को एहसास होगा कि आपका जो यूरिन ब्लेडर के अंदर रुक रहा था वो धीरे धीरे कम रुकने लग जाएगा। आपके सिम्टम्स में आपको इंप्रूवमेंट लगेगा, आपके अंदर अच्छा सुधार महसूस होने लग जाएगा। तो आप कंटिन्यू उस मेडिसिन को रेगुलर कीजिएगा, जिसकी वजह से आपको ये चीज़ परमानेंटली ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी ऐसी समस्या है तो आप इन मेडिसिन को फॉलो कर सकते हैं, या अगर आप वैसे भी परामर्श चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर से अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं नई जानकारी और नए वीडियो के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।